स्टील ट्रेक अठारा में पीटियो फीचर के अगर बात करें आपको मिलता है MR-PTO माने मल्टी स्पीड रिवर्स पीटियो जैसे स्क्रीन में दर्शा गया है अलग-अलग गेर स्पीड में अलग-अलग PTO स्पीड आपको प्राप्त होता है आईए दोस्तों ये स्पीड कैसे प्राप्त करें उसको प्रैक्टिकली करके आपको दिखाते हैं MR-PTO प्राप्त करने के लिए PTO लिवर को आपको ट्रेक्टर के पीचे की तरफ रखना पड़ेगा यहां देख सकते हो जब आप पीचे की तरफ रखते हो PTO लिवर तो उसको हम only PTO मोड भी कहते हैं मतलब विद ड्राइव मोड में रखना पड़ेगा जब आप रोटावेटर चलाना चा walnutे हो तो हाई लोग आप जब लोग में डालते हो तो लो स्पीड स्पीड प्राप्त होता है, देखिए, दूसरे में डालते हैं, तो कितना स्पीड प्राप्त होता है, तीसरे में डालते हैं, तो स्पीड देखिए, और चौते में डालते हैं, तो maximum स्पीड प्राप्त होता है, लो में, और जो खास फीचर है, वो reverse है, जब आप reverse में डालते हो तो PTO उल्टी दिशाम में घुमना स्टार्ट हो जाता है Rain Selection Leaver को High में डालेंगे और इसकी अलग-अलग Speed Main Gear Leaver को Change करके देखेंगे कैसे प्राप्त होता है Main Gear Leaver जब आप पहले Gear में डालते हो तो कितना Speed प्राप्त होता है देखिए दूसरे में डालते हैं तो कितना Speed प्राप्त होता है तीसरे में डालते हैं तो Speed देखिए और चौते में डालते हैं तो Maximum Speed प्राप्त होता है और जो खास फीचर है वो Reverse है जब आप Reverse में डालते हो तो PTO उल्टी दिशाम में घुमना स्टार्ट हो जाता है दोस्तों जैसे कि आपने देखा Multi Reverse PTO इस ट्रेक्टर में कैसे प्राप्त करना है अभी बात करेंगे इसकी इस्तमाल के बारे में अगर आप Rotor वेटर चलाना चाहोगे Steel Track 18 में तो आप Low के दूसरे का गेर सेलेट करो PTO सेलेक्शन लीवर को PTO with drive मोड में रखिएगा और इंजिन की RPM 1800 से 1900 रखोगे तो रोटर वेटर आपका आसानी से चल जाएगा अभी बात करते हैं Water Pump या Alternator चलानी का जो खड़े-खड़े ट्रेक्टर में आपको PTO की स्पीड प्राप्त करने है PTO सेलेक्शन लीवर आप रखिए Only PTO drive मोड में और high low gear lever जो है वो high में रखिए और मन चाहा speed आप main gear lever को लगा के ले लीजिए कम इंजिन के RPM में आपको PTO के ज्यादा speed मिलेंगे इसका मतलब कम डिजल के खपत ज्यादा output धन्यवाद